हेलो एवरीवन, मैं हूं अनुराग और आप मेरे साथ देख रहे हैं learning lab चैनल। तो आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं silhouette paint की क्लासेस और ये silhouette की हमारी फर्स्ट क्लास होने वाली है। तो इसमें बहुत बेसिक स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें हम सीखने वाले हैं। तो एक बार हम आज का शॉट देख लेते हैं। जैसे कि अभी आपको नजर आ रहा है, ये हमारे पास आज का शॉट है। तो ये हमारा इनपुट हो गया। यहाँ पे एक बार आउटपुट मैं आपको दिखा देता हूँ। ये हमारा फाइनल शॉट है जो मूवी के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ से हमें paint वर्क में क्या करना है, जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं, यहाँ से हमें इन जो ग्रीन स्क्रीन की फुटेजेस दिख रही है, यहाँ से स्टिक दिख रही है ग्रीन स्क्रीन की, इनको हमें यहाँ से रिमूव करना है। तो अभी तक आपने देख लिया कैसे और क्या काम करना है। तो ये हम पूरा का पूरा silhouette के अंदर करने वाले हैं। एक चीज और यहाँ पे मैं ऐड ऑन करना चाहूंगा कि जो silhouette का है, जो सॉफ्टवेयर है, वो न्यूक के बिना अधूरा है। तो हम इसको पूरा करने के लिए न्यूक का भी हेल्प लेंगे। तो आज के इस शॉट में जो यहाँ पे दिख रहा, हम एक clean plate क्रिएट करने वाले हैं। यहाँ पे जो ग्रीन स्टिक्स हैं इनको हटा के और इसको हम ट्रैक करेंगे न्यूक के अंदर और फाइनल कंपोजिट करेंगे। कैसा दिखता है वो हम फाइनल में आपको दिखाता हूँ। तो क्या करता हूँ, ज़्यादा लंबा नहीं करता हूँ अपने इंट्रो को, डायरेक्टली हम चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और स्टेप बाय स्टेप सीखते हैं कैसे इसको हटा सकते हैं।
ओके, जब फर्स्ट टाइम आप silhouette को यहाँ पे लॉन्च करेंगे तो इस तरीके कुछ आपको विंडो नज़र आ जाएगी। तो यहाँ पे ये विंडो नज़र आ रही है, यहाँ पे आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं, new project, open a project and existing project. तो जस्ट हमें आज स्टार्ट करने वाले तो हम न्यू प्रोजेक्ट को काम कर सकते हैं। अगर ऑलरेडी किसी प्रोजेक्ट को आप ओपन करना चाहें तो यहाँ से ओपन कर सकते हैं, या तो रिसेंट जो प्रोजेक्ट्स रहेंगे यहाँ पे आपको नज़र आ जाएंगे। तो हम अभी क्या करने वाले हैं, एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट करने वाले हैं। तो हम यहाँ पे कर देते हैं न्यू प्रोजेक्ट। देखिए यहाँ पे अभी प्रोजेक्ट जो हम क्रिएट करने वहाँ नाम देना है, तो हम यहाँ जैसे डाल देते हैं क्लास वन। तो यहाँ पे हम ले लेता हूँ क्लास जीरो वन और यहाँ पे मैं चेक कर लेता हूँ मुझे सेव कहाँ पे करना है। ऑलरेडी ये वाला जो क्लास वन है यहाँ मैं सेव करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लूँगा इसको और यहाँ पे हम इसको कर लेंगे क्रिएट प्रोजेक्ट। देखिए अभी हमारा प्रोजेक्ट जो है क्रिएट होके आ गया है। तो हमारा silhouette का इंटरफेस कुछ इस तरीके का नज़र आ जाता है। सेकेंड स्टेप हमारा क्या होता है, जब भी आप इसको लॉन्च करते हैं इसके बाद आपको ज़रूरत पड़ेगी किसी भी फुटेज को यहाँ इंपोर्ट करने के लिए। तो अपनी फुटेज को इंपोर्ट कैसे करना है, सिंपली इसमें कई सारे स्टेप्स हैं, मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको जाना है फाइल में, <clears throat> यहाँ इंपोर्ट का ऑप्शन मिलता है, देन आपको करना है मीडिया। जैसे ही मीडिया करेंगे, देखिए आपने पाथ ले रखा, ठीक है न, अदरवाइज यहाँ पे आप पाथ ऐसा पुट कर सकते हैं तो आप भी पहुँच सकते हैं। तो डायरेक्टली मैं क्लिक करूँगा, देन मैं ओपन करने वाला हूँ। तो यहाँ पे जो मीडिया है मेरी ओपन होके आ गई। तो पर्टिकुलर फाइल में जाके ओपन कर सकते हैं। एक प्रोसेस और है, यहाँ दिखा देता हूँ। यहाँ पे आना है, ड्रॉप डाउन इंपोर्ट का ऑप्शन है, सेम प्रोसेस है, देन ओपन करना है, यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं। अदरवाइज आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद भी आप अपने मीडिया को यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हैं। तो ये ऐसी कुछ हो गई। अभी मुझे रिक्वायरमेंट नहीं है, मैं एक को ही लेके चलूँगा, ये वाले मीडिया को मैं डिलीट कर देता हूँ। तो अभी इस मीडिया को अपने यहाँ पे व्यूअर में देखने के लिए क्या करना है, इस पर आपको करना है डबल क्लिक।
देखिए जैसे ही मैंने डबल क्लिक करा हुआ है, मेरी जो मीडिया है यहाँ ओपन होके आ गई है। अब देखिए इसको प्ले करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे बटन्स हैं जैसे अदर सॉफ्टवेयर में होते हैं, सेम काम करना है। एक चीज़ बटन्स का एक फ़ायदा और है, जैसे मैं यहाँ पे बटन्स को माउस की लेके जा रहा हूँ तो आपको शॉर्टकट देखने को मिल रहे हैं। अगर मैं एल प्रेस करूँगा तो मेरा यहाँ से ये फुटेज प्ले होने लगता है, ऐसा कुछ हमारा प्ले हो रहा। तो सेम आप बैकवर्ड भी इसको ले जा सकते हैं, जैसे बैकवर्ड कर सकते हैं इसको, तो ऐसा करके आप इसको प्ले कर सकते हैं और रोक भी सकते हैं। तो ये शॉर्टकट आई थिंक आपको समझ में आ गए होंगे। अभी नेक्स्ट बात करते हैं, एक स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें हम देखेंगे। अभी यहाँ पे ऊपर की तरफ जाइए, देखिए यहाँ पे हमें कलर स्पेस का ऑप्शन मिलता है, डिफरेंट टाइप के कलर स्पेस है। यहाँ से आप इनको चेंज भी कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, व्यूइंग पर्पस के लिए यहाँ देखने के लिए कैसा आपको दिखेगा। सेम यहाँ पे भी देखिए एस आर जी बी है हमारा। उसके बाद ये ऑप्शन है लट का। अगर पर्टिकुलर आपके पास कोई लट है इससे रिलेटेड आपके यहाँ दी गई है तो इसको इंपोर्ट कर सकते हैं, अदरवाइज इसकी जरूरत नहीं पड़ती। यहाँ पे देखिए फिर से ऑप्शन आता है गेन एंड गामा का, जस्ट लाइक न्यूक। तो यहाँ से इसको इंक्रीज भी कर सकते हैं, डिक्रीज भी कर सकते हैं। सेम हम गामा के साथ भी कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। हाँ, अगर आपको जरूरत नहीं, ये आपको देखिए यहाँ पे एक बटन दिया गया है स्क्वायर शेप में, अगर इसको क्लिक करेंगे ये वापस से रीसेट हो जाने वाला है। हर जगह के लिए आपको याद रखना है ये रीसेट होके आ जाएगा। ओके, तो यहाँ कुछ चीज़ें ये वाली हो गई। तो हमने ये पार्ट तो देख लिया। अभी देखिए यहाँ पे आते हैं, ये मेरी नोड ट्री है जहाँ पे मुझे नोड क्रिएट करने हैं। तो अभी देखिए यहाँ पे मुझे चल रहा है नो सेशन। तो हमें कोई भी silhouette के अंदर काम करने के लिए हमें क्रिएट करना पड़ेगा एक सेशन। सेशन को कैसे क्रिएट करना है, अपना ये फुटेज है इसको लेना है, अपने नोड ग्राफ का जो ट्री है वहाँ ड्रॉप करना है। देखिए अभी जैसे ही मैंने यहाँ पे ड्रॉप किया है तो यहाँ पे देखिए ये पूछ रहा है मेरे से क्या आपको सेशन का नाम क्या देना है। तो हम यहाँ पे paint भी देख सकते हैं, हम डाल देते हैं paint यहाँ से क्लास जीरो वन। अब देखिए यहाँ से टेम्पलेट्स में आ जाते हैं, तो यहाँ से देखिए डिफरेंट टाइप के टेम्पलेट्स आपको मिलते हैं। टेम्पलेट्स इन द सेंस कि आपको काम क्या करना है। अगर मेरे को कंपोजिट करना है तो मैं कंपोजिट सेलेक्ट करूंगा, paint करना है paint करूंगा, रोटो करना है रोटो करूंगा, अदरवाइज रोटो paint दोनों भी कर सकता हूं। तो मैं टेम्पलेट्स अभी paint सेलेक्ट करने वाला हूं, अदरवाइज बाकी सारी चीज़ें हैं ये डिफॉल्ट आपको मिल जाएंगी जो आपकी फुटेज से रिलेटेड होंगी। तो आपको क्या करना है, देन आपको प्रेस कर देना है ओके। देखिए जैसे ही मैंने ओके यहाँ पे प्रेस करा हुआ है, यहाँ पे मेरा एक सेशन क्रिएट होके आ गया है paint क्लास वन, और ये मेरा नोड ट्री है। ये काफ़ी छोटा लग रहा। अभी देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन बहुत बढ़िया है, मैं इसको पूरे को अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकता हूँ। देखिए और ये जो paint हिस्ट्री का ब्रश हिस्ट्री है इसको मैं कहीं यहाँ पे रख सकता हूँ, यहाँ पे रख सकता हूँ, मैं इसको यहाँ पे रख लेता हूँ। अभी देखिए जो मेरा नोड ट्री है थोड़ा बड़ा होके मिल रहा है। ओके, तो ये मेरा हो गया नोड ट्री। अभी देखिए <clears throat> जब जैसे हमने नोड ट्री लिया, यहाँ पे आ जाते हैं, ये मेरा नोट्स का ऑप्शन है, ये मेरा paint का ऑप्शन है। तो इससे रिलेटेड जो प्रॉपर्टीज़ हैं मुझे यहाँ पे सारी की सारी प्रॉपर्टीज़ दिख जाती हैं।
अभी वापस से चलते हैं। अब ये paint जैसे देखिए यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ, ये ऑप्शन सारे यहाँ पे कोई ऑप्शन आपको नजर नहीं आएंगे। यहाँ नोड एंड टाइमलाइन का है, जैसे ही हम paint नोड को सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो मेरे को ऑप्शंस है, एक ऑप्शन मिल जाता है paint का। तो जाहिर सी बात है कि paint से रिलेटेड सारी चीज़ें हैं, तो इनको कैसे देखना है एक चीज़ और यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए ये साइड में मेरे क्या हैं टूल्स हैं, जो paint से रिलेटेड टूल्स हैं वो टूल्स हैं। इन टूल्स को हम देखने वाले हैं। मोस्टली आज जो हम काम करेंगे या फ्यूचर में हम काम करने वाले हैं, जो हमारा क्लोन टूल है ये वाला, इसी के हम ऊपर मोस्टली हम इसी के ऊपर फोकस्ड रहेंगे। ओके, बट ये अदर टूल्स कैसे काम करते हैं, इनका यूज क्या है, वो भी हमें देखना बहुत ज़रूरी है। तो हम क्या करते हैं, शुरुआत कर लेते हैं फर्स्ट से। तो हमारा फर्स्ट वाला कौन सा है, देखिए यहाँ पे हमारा होने वाला है ब्लैक एंड वाइट टूल। देखिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ ब्लैक एंड वाइट। अब अकॉर्डिंग टू नाम ये करता क्या काम है वो देखते हैं। ये ग्रीन है, अब अगर मैं यहाँ से इसको करूँ तो ये पर्टिकुलर चीज़ को यहाँ से ब्लैक एंड वाइट में कन्वर्ट कर देता है। देखिए अभी मैं जूम इन और जूम आउट के लिए मैं अपने माउस की जो मिडिल बटन है उसका यूज कर रहा हूँ। ओके, तो जूम इन जूम आउट कैसे करना है वो भी आपको पता चल जाएगा ऐसे कुछ। अभी देखिए ये मेरा ब्रश मिल गया, ब्रश के साइज को इंक्रीज करना है, डिक्रीज करना है, काफ़ी सारे जो है कहाँ से कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे मुझे ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे साइज का, तो यहाँ से ब्रश के साइज को मैं इंक्रीज कर सकता हूँ। देखिए मेरा ब्रश का साइज इंक्रीज हो गया, यहाँ से डिक्रीज कर सकता हूँ, यहाँ से इसकी ऑप्सिटिव कम ज़्यादा कर सकते हैं, और ये हमारा सॉफ्टनेस का ऑप्शन, तो इसको सॉफ्टनेस को यहाँ से कर सकते हैं। तो ये फॉल ऑफ फिटनेस, ये कई सारे ऑप्शन। देखिए सर्कल का है, यहाँ पे स्क्वायर भी ले सकते हैं, ये ऑप्शंस है, एक बार चेक करिएगा तो ये काफ़ी कुछ आपको हेल्प कर देने वाले हैं। देखिए अभी ब्रश के साइज को मैं इंक्रीज किया है, मैं ऐसा paint कर सकता हूँ। देखिए अभी मान लीजिए मुझे शॉर्टकट यूज करना है ब्रश के साइज को इंक्रीज या डिक्रीज करने के लिए, तो सिंपली आपको कंट्रोल प्रेस करना है, अपने माउस की लेफ्ट बटन को दबाना है, ड्रैग करना है अप एंड डाउन की तरफ, लेफ्ट एंड राइट या ऊपर नीचे की तरफ कर सकते हैं। तो ये ब्रश के साइज को इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं। ये एक शॉर्टकट है जो आपको याद करना है ब्रश के लिए, तो ऐसा कुछ करके आप paint कर सकते हैं। देखिए मैं यहाँ पे ऐसा कुछ जैसे paint कर देता हूँ। ओके, अभी देखिए थोड़ा बाहर से, जैसे अभी मैंने यहाँ paint किया थोड़ा बाहर मेरा paint हो गया। तो इसको रिफाइन कैसे करेंगे, रिफाइन करने के लिए जाहिर सी बात है इरेजर टूल का यूज करेंगे। हमारे पास यहाँ पे है इरेजर टूल, देखिए इरेज में क्लिक करते हैं। अब इसको मैं यहाँ से कर सकता हूँ, ब्रश के साइज को कम कर लेता हूँ, ऐसा कुछ कर लेता हूँ। तो ऐसा करके ये इरेज होके यहाँ पे आ जाने वाला है। तो देखिए ब्लैक एंड व्हाइट टूल का कुछ इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं। देखिए जैसे ही जहाँ पे मैंने यूज किया, यहाँ पे मुझे एक की मिल गई है इस फ्रेम पे। यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे मुझे सारे ब्रश के स्ट्रोक मिल गए, जितना मैंने काम किया यहाँ पे मुझे ब्रश के मिल रहे हैं, ऐसा जैसा आप देख पा रहे हैं। ओके, वापस से आ जाते हैं इसमें। <clears throat> तो ये हमारा यहाँ से हमने ये चीज़ें अपनी देख ली। एक चीज़ और यहाँ पे मैं दिखाना चाहता हूँ, देखिए ये वाला जो paint का ऑप्शंस यहाँ पे आपको कई सारे आपको मिल जाते हैं। अभी देखिए जो मैंने paint किया वो आरजीबी चैनल में किया है, बाकी देखिए कोई चैनल मेरा अल्फा चैनल ऑन नहीं है। तो आपको अल्फा चेक करने के लिए क्या करना है, देखिए यहाँ पे ऑप्शन है red green blue and alpha, तो आरजीबी है अल्फा। तो यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे कुछ नहीं दिखा, वापस से क्लिक करिए, देखिए पूरी तरीके से यहाँ पे ब्लैंक नजर आया। वापस से हम यहीं क्लिक करके आरजीबी में चले जाते हैं। अभी देखिए <clears throat> मान लीजिए यहाँ से मुझे पर्टिकुलर इस वर्क को इरेज करना है, डिलीट करना है, तो डायरेक्टली यहाँ से आप इरेज कर सकते हैं। बट जो paint हिस्ट्री है, चलिए मुझे paint हिस्ट्री को ही डिलीट करना है, तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं सारे के सारे को, या और यहाँ पे जो मेरा डिलीट बटन है अगर मैं डिलीट करता हूँ, देखिए डिलीट करने के बाद मुझे दो ऑप्शन मिलते हैं, one frame of data has change rebuild the effect frame. तो यहाँ रिबिल्ड कर सकता हूँ, नो कर सकता हूँ। रिबिल्ड में देखिए क्या होगा, सिंपली मैं पहले नो में प्रेस करता हूँ, जैसे जैसे मैंने नो में किया क्या हुआ, देखिए ये मेरा वर्क तो यहाँ रिलेटेड है, बट मेरी जो paint हिस्ट्री है वो यहाँ से इरेज हो गई है। अभी वापस से कंट्रोल जेड करते हैं, अभी मुझे रिबिल्ड का ऑप्शन मिलता है, इसे क्लोज कर देता हूँ। तो चलिए रिबिल्ड में क्लिक कर देते हैं। अभी कुछ नहीं हुआ क्योंकि हमारा ये सिलेक्टेड नहीं था। वापस से सिलेक्ट कर लें अपना और मैं इसे डिलीट करता हूँ। अभी रिबिल्ड करते हैं। जैसे ही रिबिल्ड किया पूरी तरीके से ओरिजिनल जो था वो मेरा यहाँ पे निकल के आ गया। तो इस तरीके से कुछ आप इस टूल का यूज कर सकते हैं, ब्लैक एंड व्हाइट टूल का। जो अदर टूल्स हैं लगभग सेम ही यूज होने वाले हैं। अभी आ जाते हैं एक चीज़, इसको शुरू करने से पहले मैं एक चीज़ और दिखा देता हूँ। एक्चुअली जो फर्स्ट क्लास है थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मैं कर रहा हूँ, इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा, बट टेंशन ना ले, मैं सारी चीज़ें आपको क्लियर करने वाला हूँ। ये मेरा ब्रश हो गया। अभी देखिए मैं इसके साइज़ को कम ज़्यादा ऑलरेडी जैसे मैंने बताया था यहाँ से कर सकते हैं या कंट्रोल के साथ कर सकते हैं। अब मुझे जो आज का टास्क है, मेरे टास्क में ये चीज़ें मुझे यहाँ से रिमूव करनी है, ये सारी चीज़ें, ये कैरेक्टर रिमूव करना है। अभी देखिए ये यहाँ पे वाइट हो रहा, इसको आप सेलेक्ट करके दूसरा भी कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग कलर ले सकते हैं। देखिए इसको मुझे यहाँ से रिमूव करना है ऐसा, ओके। तो इतना मुझे आज के टैलेंट रिमूव करना है। तो ये जाहिर सी बात है, ये ब्रश टूल का यूज ऐसा आप कर सकते हैं, कहीं भी आपको रिक्वायरमेंट पड़ती है तो ऐसा कुछ आप ले सकते हैं। अभी के लिए वापस से हम इसको डिलीट कर लेते हैं, डिलीट करता हूँ, रिवील कर देता हूँ। तो ये मैंने यहाँ से डिलीट कर दिया। अब आते हैं अपने मुद्दे पे जो हमारा आज का टूल होने वाला है। लेकिन एक चीज़ और है यार, आज का टूल को स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ और बताना चाहता हूँ। मान लीजिए जो मैंने कोई भी वर्क कर रहा हूँ या paint कर रहा हूँ, मान लीजिए मैंने यहाँ पे ऐसा paint किया, अभी आपको दिखाया था अल्फा चैनल में आपको कुछ भी नहीं मिल रहा, बट जब भी हम paint करेंगे हम चाहेंगे कि हमारा अल्फा चैनल मेंटेन रहे। अभी यहाँ से आपको क्या करना है, जब भी paint वर्क स्टार्ट करें paint ऑन अल्फा ऑन कर लें, ओपेक रखें। अभी चलिए मैं यहाँ से इस ब्रश को ऐसा करता हूँ, ये हमें paint करना है। अभी वापस चलते हैं अल्फा चैनल में, देखिए यहाँ से कलरफुल दिखाई देगा। वापस से चलते देखिए मुझे अल्फा एक क्रिएट होकर आ गया। तो मेक श्योर जब भी आप paint करें यहाँ के जो अल्फा का ऑप्शन है उसको ऑन कर लें। तो वापस चलते हैं, इनको अभी क्लिक कर देते हैं डिलीट, और आज का काम जो है अब स्टार्ट करेंगे। वापस से आते हैं अपने क्लोन टूल में। जैसे देखिए क्लोन टूल में आते हैं, यहाँ पे ऑप्शंस जो है वो बढ़ जाते हैं। ये वाला ऑप्शन आपने देख लिया, अपने ब्रश के साइज को कैसे इंक्रीज डिक्रीज करना है ये सारे चीज़ देख लिया। अभी कुछ ऑप्शंस यहाँ पे हैं, इनको भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। मोस्टली जब paint करना स्टार्ट करें, यहाँ पे आपको सिलेक्टेड है फोरग्राउंड, जब भी आप क्लोन टूल यूज करें तो यहाँ पे आपको कर लेना है आउटपुट। तो हमने यहाँ पे आउटपुट कर लिया। अभी मुझे इसको paint करना स्टार्ट करना है। ओके, तो हम कहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं, एक बार अपने शॉर्ट को प्ले करके देख लें। देखिए इसमें दो चीज़ें हैं, ये वाला जो स्टिक है या जो क्रोमा है ये मूव हो रहा, तो इसका रेफरेंस लेके हम क्रिएट करेंगे। बाकी जो चीज़ें हैं हम paint करने वाले, paint कैसे करना है वो आपको दिखा देता हूँ। ये हमने ले लिया, अभी मुझे रेफरेंस लेके paint करना है। रेफरेंस कैसे लेना, आपको शिफ्ट यहाँ पे होल्ड करना है, शिफ्ट बटन, देन आपको ड्रैग करना है। ओके, और यहाँ से आप ब्रश के साइज को इंक्रीज या डिक्रीज करके paint स्टार्ट कर सकते हैं। ऐसा अभी मैं यहाँ का रेफरेंस लेके इधर paint करना चाहता हूँ, तो ऐसा करके आप स्टार्ट कर सकते हैं। ये हो गया इतना। सेम प्रोसेस फॉलो करना। चलिए यहाँ से कुछ रेफरेंस लेंगे और यहाँ पे paint करेंगे। अब जो हम रेफरेंस ले रहे हैं, चलिए एक बार और दिखा देता हूँ। मैं कंट्रोल प्रेस कर रहा हूँ यहाँ से, सॉरी शिफ्ट, और शिफ्ट का रेफरेंस यहाँ पे जहाँ पे भी लेना है मैं वहाँ पे इसको डाल रहा हूँ। ऐसा कुछ। एक चीज़ और बता दूँ, जब मैं ये paint कर रहा हूँ, देखिए मेरे जो दो हैं यहाँ पे, देखिए नियर बाय कर लेता हूँ। एक देखिए मेरा ब्लू कलर में मेरा ब्रश है और जो ग्रीन कलर में है वो मेरा रेफरेंस है। तो आप जब करेंगे तो आपको दोनों ही जब मिलेंगे, दोनों ही आपको ग्रीन मिलेंगे, तो हो सकता है कंफ्यूजन हो, मेरा ब्रश कौन सा है, मेरा रेफरेंस कौन सा है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, फाइल में जाना है, यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है आपको प्रेफरेंसेस का, प्रेफरेंसेस में जाना है, देन आपको यहाँ पे paint में जाना है। वापस से आ जाते हैं paint में यहाँ पे, और देखिए यहाँ पे आपका जो भी कलर रहेगा अपने अकॉर्डिंग कोई भी आप कलर यहाँ पे चूज कर सकते हैं। तो अभी के लिए मैंने जो चूज किया है यहाँ पे मैंने ब्लू चूज किया, आप कोई भी कलर यहाँ से क्लिक करके चूज कर कुछ चूज कर सकते हैं। ओके, तो जैसे अभी चलिए आपको दिखाने के लिए मैं दूसरा कलर यहाँ पे चूज कर लेता हूँ, देन ओके अप्लाई ओके। अभी देखिए मेरा कलर चेंज होके आ गया। तो मेरा अभी जो पर्पल कलर है वो मेरा यहाँ पे रेफरेंस सॉरी ब्रश होने वाला है, ग्रीन मेरा paint होने वाला है। तो अभी वापस चलिए इसको paint कर लेंगे।
अब paint का प्रोसेस सेम है, थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत पड़ेगी paint करने के लिए। अब मैं यहाँ से रेफरेंस ले रहा हूँ, इसके ब्रश के साइज़ को कंट्रोल के साथ छोटा मैं कर रहा हूँ यहाँ से ऐसा, और इसके पेंटिंग को मैं यहाँ से स्टार्ट कर लेता हूँ ऐसा। अब आपको देखना है आपको रेफरेंस कहाँ से लेना है और paint कहाँ से करना है। आपको कोई ऐसी जगह ढूंढनी पड़ेगी जहाँ से आप रेफरेंस लेके paint को परफॉर्म कर सकें सही से। ओके, अभी हमने वापस से जाना है, मैं थोड़ा सा वापस से यहीं से रेफरेंस लेता हूँ, ये पॉइंट मुझे थोड़ा सा बेटर लग रहा paint करने के लिए, तो इतना paint कर लिया मैंने। अभी नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, अभी वापस से यहाँ पे आना है, paint करना है। जो paint का प्रोसेस है इसको आप थोड़ा सा आराम से स्टेप बाय स्टेप करें, थोड़ा प्रैक्टिस की ज़रूरत आपको पड़ेगी paint करने के लिए। और सिंपली मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे वो तो आपको पता ही है, शिफ्ट एंड कंट्रोल का यूज हम दो टूल का कर रहे हैं। एक में से हम ब्रश के साइज़ को इंक्रीज एंड डिक्रीज कर रहे हैं कंट्रोल से, और शिफ्ट के साथ में हम ब्रश के साइज़ को जो है सॉरी अपना रेफरेंस को ले रहे हैं। तो इस तरीके से आप इसको ले सकते हैं। वापस से हम रेफरेंस ले लेते हैं, यहाँ से हम पेंटिंग स्टार्ट कर लेंगे। जब आपका रेफरेंस ज़्यादा हो तो आपको paint करने में काफ़ी आसानी हो जाती है। तो ये जो मैंने शॉर्ट चूज़ करा हुआ है ये काफ़ी बढ़िया शॉट है, आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छे से इसमें हो सकती है इस शॉट में, इसलिए मैंने चूज़ करा हुआ है। और जो इसका फुटेज रहेगा उसका तो यार आजकल मैं सारे चीज़ों के जो मैं काम करता हूँ फुटेज तो आपको मैं दे ही रहा हूँ। देखिए ये पार्ट पर्टिकुलर मैंने क्लीन कर लिया है। अभी आपको कंपेयर करना है कि मेरी ओरिजिनल फुटेज से इसको कंपेयर करना है कि मेरा paint वर्क कैसा हुआ है। तो यहाँ से आपको प्रेस करना है वन एंड टू। टू में आपका ओरिजिनल दिखेगा, वन में आपका paint वर्क दिखेगा। ऐसा कर कंपेयर करके आप इसको देख भी सकते हैं कि भाई मेरा जो काम हुआ है वो कैसा हुआ है। तो देखिए आप ऐसा कुछ परफॉर्म कर सकते हैं। अभी चलते हैं, अभी देखिए यहाँ पे हाईलाइट्स था तो वापस से मैं रेफरेंस लेता हूँ यहाँ से। नियर बाई आप रेफरेंस लें, बहुत दूर से इसमें ना लें, प्रोस्पेक्टिव आपको नजर आ रहा। तो यहाँ से ऐसा कुछ रेफरेंस करके मैं ये paint कर लेता हूँ। ये पार्ट वापस से हम paint कर लेंगे। ओके, तो ये पर्टिकुलर मैंने करेक्टर यहाँ से रिमूव कर दिया हुआ है। अभी बचा मेरा ये और ये पार्ट। तो एक चीज़ मैंने आपको बताई थी कि ये पर्टिकुलर आपको हमेशा मेहनत नहीं करनी, आपको बिना मेहनत किए भी काफ़ी कुछ चीज़ें मिल जाने वाली हैं। देखिए सबसे मैं यहाँ पे मुझे इसको paint करके यहाँ पे रिमूव करना है, तो अब मुझे अपने शॉट को प्ले करके देखना है कि मैक्सिमम जो रेफरेंस है वो कितना कहाँ पे मिल रहा है। देखिए ये वाला जो फ्रेम मुझे मिल रहा है काफ़ी सारा यहाँ पे रेफरेंस है। जो फ्रेम नंबर हमारा कहाँ पे है, देखिए अभी जब मैं करता हूँ, देखिए फ्रेम्स आपको यहाँ पे नजर आएंगे, ये मेरा 15 फ्रेम नंबर है। तो इसको कैसे करना है वो चीज़ें आपको देखनी पड़ेगी। देखिए paint यहाँ पे मैंने सेलेक्ट किया है, अभी जो फ्रेम नंबर है जहाँ मैं paint कर रहा हूँ वो 15 नंबर का करंट फ्रेम जहाँ पे दिख रहा है, इसमें आता हूँ। अभी फ्रेम कितना है, 1 है। अभी मेरे को यहाँ पे कौन सा फ्रेम चाहिए, 15 नंबर से मेरे को रेफरेंस लेके paint करना है। यहाँ पे जाता हूँ मैं, यहाँ पे 15 पुट कर देता हूँ। देखिए मैंने यहाँ 15 कर दिया है। ओके, अभी एक चीज़ और यहाँ पे इंट्रोड्यूस मैं आपको कर दूँ। देखिए अभी जो मेरा रेफरेंस है, देखिए इसको ले लेता हूँ, ये है, इनेबल कर लीजिए इसको। अभी यूज करना है आपको कैप्स लॉक का। कैप्स लॉक का जैसे ही यूज करेंगे आपको दिख जाएगा कितना शिफ्टिंग है। पहले इन दोनों को हमें आपस में मैच करना है, तो उसके पहले एक चीज़ बताऊं, यहाँ से इसको आप ऐसा भी कम ऑप्सिटी में भी कर सकते हैं या तो फुल भी कर सकते हैं। मैं प्रेफर करता हूँ, मैं 100% लेके चलता हूँ। अभी एक चीज़ है, ये मिसमैच क्यों है, देखिए यहाँ पे दो ब्रश है मेरे पास, कौन कौन से हैं, जो एक मेरा ब्रश है, दूसरा मेरा रेफरेंस है। तो जाहिर सी बात है जितना इसमें शिफ्टिंग है उतना ही है। अगर देखिए यहाँ से शिफ्ट के साथ हम इसको ऐसा मैच करवा लें तो भी ये काम हो जाने वाला है। अभी देखिए कैप्स लॉक के साथ मैं करता हूँ तो ये पूरी तरीके से मैच है। अदरवाइज आपको क्या करना है, देखिए वापस से मैं इसको चेंज कर देता हूँ थोड़ा शिफ्ट के साथ, ये मेरा चेंज हो गया। जो ऑफसेट की वैल्यू है इसको अभी जीरो कर देता हूँ क्योंकि मेरे शॉट में कोई मूवमेंट यहाँ पे नहीं है। अभी देखिए आपको कैप्स लॉक प्रेस करना है। देखिए जब ये, ये वाला मेरा जो है, मैं करंट फ्रेम में हूँ, अभी मैं कहाँ पे हूँ, रेफरेंस में हूँ। ये पता कैसे आपको चलेगा कि कौन सा रेफरेंस है, कौन सा आपका paint है। देखिए ये वाला ऑप्शन आपको दिख रहा है यहाँ पे इनेबल ओनियन। जब मैं कैप्स लॉक ऑफ करता हूँ तो मैं करंट फ्रेम में आ जाता हूँ। जब ये इनेबल हो जाएगा तो मैं मतलब रेफरेंस फ्रेम में हूँ, मतलब फ्रेम नंबर 15 में हूँ। इसको ऑफ करना है। अभी मैं यहाँ से paint करना स्टार्ट करता हूँ ऐसा। देखिए काफ़ी आसान है। यहाँ पे देखिए रेफरेंस लेके हम paint कर रहे हैं, पूरी तरीके से हमारा paint हो जाने वाला है। और आपको कंपेयर करने के लिए आप इसको प्रेस कर सकते हैं, अपना कौन सा कैप्स लॉक को देख सकते हैं कि हाँ भाई मेरा paint वर्क कैसा हो रहा है। देखिए अभी हमने paint कर लिया, हम ट्राई करेंगे कि यहाँ पे भी हमें कुछ रेफरेंस अगर मिल रहा है तो हम उसको भी paint कर लेंगे। देखिए कितना सारा यहाँ पर रेफरेंस हमें मिल रहा है, तो मैं ट्राई करूँगा कि इसको भी मैं थोड़ा paint में यूज कर लूँ। देखिए ये वाला पार्ट का रेफरेंस है, मैं इसको ले लेता हूँ, यहाँ से भी थोड़ा रेफरेंस हमें मिल रहा है। तो इस तरीके से आप इसको परफॉर्म कर सकते हैं रेफरेंस को अपने। यहाँ से हमने रेफरेंस ले लिया है, यहाँ से सेम ज़्यादा रेफरेंस हो गया। देखिए अभी यहाँ पे देख लेंगे कुछ है, देखिए इतना सा हमें रेफरेंस मिला है। वापस से हमें क्या करना है, क्लोन करना है। देखिए अभी मैं कौन से फ्रेम में हूँ, यहाँ पे 15 नंबर फ्रेम पे हूँ क्योंकि रेफरेंस लेके paint करना है। लेकिन अभी मैं क्लोन का यूज करूंगा सेम फ्रेम में, तो वापस से यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है 1 पे। अभी वापस से आते हैं क्लोन में, अभी मैं रेफरेंस लेके, जाहिर सी बात जैसे रेफरेंस लेते हैं वैसे हमें paint कर देना है। मैंने यहाँ, यहाँ से रेफरेंस लिया, यहाँ से पेंटिंग में स्टार्ट कर देता हूँ। कंट्रोल से ब्रश के साइज को इंक्रीज छोटा कर देता हूँ यहाँ से।
ओके, तो ये देखिए यहाँ से हमने paint कर लिया। सेम स्टेप मुझे इधर के लिए फॉलो करने हैं, यहाँ के लिए और इस पार्ट के लिए। तो अभी मैं क्या करता हूँ, ट्यूटोरियल काफ़ी लंबा हो जाएगा, आपको इतना समझ में आ गया आपको paint कैसे करना है। तो इस पर्टिकुलर पार्ट को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करता हूँ, ये कंप्लीट होने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कैसे काम करना है। ओके, अभी जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने पूरी तरीके से फर्स्ट फ्रेम जो है पूरी तरीके से यहाँ पे हमने क्लीन कर लिया है। एक बार इनपुट एंड आउटपुट यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। जो क्लीनअप है वो यहाँ से हमारा पूरी तरीके से कंप्लीट हो गया। तो अभी हमें नेक्स्ट आउट नेक्स्ट क्या करना है, जैसे ही वीडियो के स्टार्ट में मैंने आपको क्या बताया था कि जो हम आज का वर्क करने वाले हैं ओनली silhouette के अंदर पूरा वर्क नहीं करेंगे, हम जो उस वर्क को न्यूक के अंदर परफॉर्म करने वाले हैं। तो जो clean plate है वो हमारी तैयार हो गई है। अभी हमें इसको लेके जाना है न्यूक के अंदर। न्यूक के अंदर ले जाके बाकी की जो चीज़ें हैं वो कंप्लीट करनी है। कैसे करनी है वो एक बार यहाँ से सबसे पहले आपको कैसा इस फुटेज को रेंडर कैसे करना है आपको। देखिए हमें यहाँ पे जो है आउटपुट का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे ऐसा कुछ आउटपुट का ऑप्शन है। यहाँ पे फॉर्मेट में ओपन ई एक्स आर आपको दिख रहा है। तो अभी हमें क्या देखना है, यहाँ पे, यहाँ पे आए, ओरिजिनल फुटेज है, ये कौन से फॉर्मेट में है, ये जो मेरा फॉर्मेट है जेपीजी फॉर्मेट है। जाहिर सी बात है अगर ये जेपीजी फॉर्मेट है तो यहाँ से मैं जो एक्सपोर्ट करूंगा वो भी मैं जेपीजी के फॉर्म में एक्सपोर्ट करूंगा। यहाँ से आप जेपीजी सेलेक्ट कर लें। ओके, जेपीजी सेलेक्ट करने के बाद हमको फाइल का यहाँ पे पाथ प्रोवाइड करना है, कौन से पाथ में हम कर सकते हैं। तो देखिए ये मेरा वो है, यहाँ पे मैंने स्टील्स करके यहाँ पे एक फोल्डर बना रखा है, तो आप इसका नाम दे सकते हैं। तो ये मेरी जो है फर्स्ट फ्रेम की है, तो फ्रेम वन में यहाँ पे डाल सकता हूँ ऐसा कुछ, और मैं इसको सेव कर देता हूँ ऐसे। अभी देखिए जेपीजी है, फॉर्मेट यहाँ से है और मैं आरजीबी में इसको करने वाला हूँ। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है रेंडर पे। रेंडर पे क्लिक करने के बाद देखिए आपको क्या ऑप्शन यहाँ पे मिल रहे हैं। तो ऑल आउटपुट नोड सिलेक्टेड आप रखिए। यहाँ पे वर्क रेंज आपको मिल जाती है, वर्क रेंज में काम करना है, जो हमने paint किया वो करना है कि चेंज करना है। तो अभी मुझे जो करंट फ्रेम है मेरा फर्स्ट, वहां से मुझे एक्सपोर्ट करना है। देन यहाँ पे रेंडर करना है आपको।
रेंडर हमने क्लिक किया, चलिए अभी देखेंगे जो हमारा रेंडर है कहाँ पे आया है। तो ये मेरा यहाँ था, देखिए लिस्टिल्स में मैंने यहाँ पे क्रिएट किया था, ये मेरी फुटेज है जो कि यहाँ पे रेंडर होके आ गई है। तो अभी क्या करता हूँ, मैं न्यू को ओपन करता हूँ, उसके अंदर पर्टिकुलर काम कैसे करना है वो मैं आपको करके दिखाता हूँ। ओके, तो यहाँ पे जो है अभी मैं अपने ओरिजिनल फुटेज को लेके आ गया हूँ, साथ में हम अपने प्लेट को भी यहाँ पे लेके आ गए हैं। वन एंड टू प्रेस कर लेते हैं, तो ये हमारा ओरिजिनल फुटेज और प्लेट यहाँ पे आ गए। फर्स्ट फ्रेम पे जाते हैं, ऐसा कुछ एक आउटपुट आपको देखने को नजर आ रहा होगा। तो ये हमारा हो गया, यहाँ पे प्लेट हो गई, ये हमारा हो गया original footage. First of all अगर आपने अभी तक अपना प्रोजेक्ट सेटिंग नहीं करे, प्रोजेक्ट सेटिंग जरूर कर लें। तो मैं प्रोजेक्ट सेटिंग एस प्रेस करता हूं यहाँ पे आके, और ये देखिए जो जो वैल्यू है ten twenty four seven seven eight की वैल्यू है। देखिए काफ़ी ओल्ड फुटेज है, तो इसमें देखिए अगर आपको ये वैल्यू मिल रही है तो वेल गुड, अगर आपको ये वैल्यू यहाँ पे नहीं मिल रही, देखिए यहाँ पे मुझे मिल रही है ten twenty four seven seven eight, तो मैं यहाँ पे इसको क्लिक कर देता हूँ और इसको मैं क्लोज कर लेता हूँ। तो मेक श्योर कि आप प्रोजेक्ट सेटिंग अपनी कर लें। मैं यहाँ प्रेस करता हूँ शिफ्ट एफ थ्री, देखिए अभी मेरा व्यूअर भी दिख रहा, मेरी नोड ग्राफ भी पूरी तरीके से नजर आ रही है। तो देखिए अभी अपने फुटेज को हम रेड कर लेंगे, प्ले करते हैं। देखिए आज का जो हमारा फुटेज है पूरी तरीके से स्टैटिक है, कुछ नहीं है। तो जस्ट हमें क्या करना है, देखिए अभी जो मेरी प्लेट है, मुझे प्लेट की कितनी रिक्वायरमेंट है, यहाँ पे जाते हैं, फर्स्ट फ्रेम है मेरा। अभी मैं लेता हूँ एक रोटो शेप, यहाँ पे रोटो शेप के ओ प्रेस करें, आपको रोटो शेप आ जाएगी। आपको जस्ट एक रोटो ऐसा एक ड्रॉ कर लेना है, अपना जो काम करना है उसके अकॉर्डिंग। देखिए हमने रोटो शेप ड्रॉ कर लिया है। अब आपको अपनी फुटेज नहीं, सॉरी, अपना जो प्लेट है उसको लेना है, एक वापस से मर्ज लेना है। मर्ज में जाके करना है इन, इन करने के बाद बी पाइप में कनेक्ट कर देना। तो ये मेरी प्लेट इतनी सी मिल गई है। अभी एक और मर्ज लेना है, ए एन बी, वन प्रेस करते हैं, टू प्रेस करो। देखिए अभी हो सकता है आपको कुछ इस तरीके का मिल जाए। इसकी जगह पे आपको करना है, यहाँ पे ओरिजिनल फ्लूइड डबल क्लिक करना है, ऑटो अल्फा के ऑप्शन को यहाँ पे ऑन कर लेना है, साथ में अपने प्लेट के भी ऑटो अल्फा को ऑन कर लें, तो ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। देखिए अभी ये तो हो गया हमारा। अभी एक बार प्ले करके देख लेंगे। देखिए ये तो प्रॉब्लम हमारी पूरी तरीके से सॉल्व हो गई। यहाँ पे जो कैरेक्टर थे पूरी तरीके से एक वीडियो के अंदर हमारे फुटेज के अंदर रिमूव होके आ गए। बट ये अगर लेग के ऊपर नजर डालेंगे तो ये कटे हुए हैं। तो इसका क्या करना पड़ेगा, हमें एक रोटो क्रिएट करना पड़ेगा। रोटो कैसे क्रिएट करना पड़ेगा, तो यहाँ पे रोटो करके तो नहीं दिखाने वाला हूँ मैं, डबल क्लिक करता हूँ तो ये मैंने ऐसे रोटोस क्रिएट करे हुए हैं। अब रिक्वायरमेंट मुझे इतनी सी है तो मैंने इतने रोटो क्रिएट करने हैं। इस पर्टिकुलर रोटो को हमें यहाँ से रिवील करना है। तो मैं यहाँ वापस एक मर्ज नोड लेता हूँ। देखिए ये मेरी ओरिजिनल फुटेज थी, तो यहाँ से लेते हैं, ओरिजिनल कनेक्ट करते हैं ए में। अपनी स्क्रिप्ट को आप लाइंस को सीधा रखें तो काफ़ी बेटर हो जाएगा। अभी हमारी ये फर्स्ट क्लास है, काफ़ी सिंपल सिंपल चीज़ें बता रहा हूँ। आगे जाके थोड़ा सा मैं इसको और अच्छे से आपको बताने वाला हूँ। और सिर्फ न्यूक ही आपको बहुत बेहतरीन तरीके से सीखना है तो ऑलरेडी एक क्लास हमने न्यूक की क्रिएट करी हुई है, 26 एपिसोड्स हैं, वहाँ भी जाके आप देख सकते हैं। एक मर्ज लेते हैं, यहाँ से कनेक्ट कर देते हैं। ओके, अभी देखिए जो आउटपुट है कैसा मिल रहा है, एक ऐसा एक आउटपुट मिल रहा है। तो थोड़ा सा आप इसको ब्लर ऐड कर दें। यहाँ पे मैं यहाँ पे 5 का ब्लर देता हूँ। सेम आपको प्लेट को भी ब्लर ऐड कर देना है, 1 एंड 2। तो चलिए एक बार प्ले करके देख लेंगे। तो देखिए यहाँ से पूरी तरीके से जो हमारा आउटपुट है वो मिल गया है। बट यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको दिखाना चाहूँगा, एक प्रॉब्लम यहाँ पे आ रही है, ये वाली। यहाँ से ग्रीन कलर हमें नज़र आ रहा है। रीजन क्या है, अब कैमरा जो नीचे से तरफ है, मतलब अपवर्ड देख रहा, तो ये हमें क्लीन करना पड़ेगा। इसको क्लीन कैसे करना है, तो क्लीन के लिए हम sequence paint करने वाले हैं, जो थोड़ा सा फर्स्ट क्लास के लिए एडवांस हो जाएगा। तो पर्टिकुलर इस वाले पार्ट को मैं किसी नेक्स्ट क्लास में आपको बताने वाला हूं। तो ये क्लास 1 थी जिसमें ये वाला हमने करके दिखाया। जो हमारा आउटपुट है, देखिए अभी देखिए इनपुट हमारा ये हो गया, जो आउटपुट है कुछ इस तरीके का हो गया। तो देखिए थोड़े से टाइम में मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया कैसे आप इस तरीके का आउटपुट काफ़ी कम टाइम पे लेके आ सकते हैं। तो जो हमारा स्टार्टिंग था silhouette का, काफ़ी सिंपल से मैंने स्टार्ट किया है। I hope कि ये वाला जो ट्यूटोरियल है आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। जो इसका स्क्रिप्ट, सॉरी स्क्रिप्ट बोल रहा हूँ, यहाँ पे जो इसका फुटेज का रहेगा उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाने वाला है। तो वहाँ से इसके लिंक को आप डाउनलोड, वहाँ लिंक में क्लिक करके इसको डाउनलोड करके इसकी प्रैक्टिस करें, और प्रैक्टिस करने के बाद आप देखें कि आप कैसा कर पा रहे हैं। तो हो सकता है थोड़ा आपको टाइम लग जाए। तो आज की इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं, मिलेंगे अपने नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू, ख्याल रखें।